जी good evening students, welcome to Career Booster और स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पे। तो जो इवनिंग का एग्ज़ाम है वो हम सोल्व करने जा रहे हैं। तो पेपर थोड़ा सा लेट हो गया, हमारा जो कैंडिडेट था वो थोड़ा ढीला था, जो उसको पीडीएफ बनानी नहीं आती थी बेचारे को, इस वजह से दिक्कत आ गई। पहले उसने इमेजेस भेज दी, फिर पीडीएफ भेजी तो लो फॉर्मेट में भेज दी, तो जो उसकी दृश्यता है जो प्रॉपर नहीं बन पाई थी, इसी वजह से प्रोग्राम थोड़ा लेट हो गया बच्चों। चलो भाई बिना देरी किए सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं, ठीक है। मुझे देखने में ये लग रहा है कि पैटर्न तो सेम आएगा भाई। हाँ एंड कर दो। हम्म रिटर्न होम करना। हाँ भाई ये बताना, आप मेरी आवाज़ जो है वो ठीक ढंग से सुन पा रहे हो कि नहीं? एक मिनट, थोड़ा सा टेक्निकल इशू आ गया भाई, एक मिनट का इंतज़ार करें। सही चल रही है क्या आवाज़ वगैरह? एक सेकंड, थोड़ा सा फेसबुक प्रॉपर नहीं चल पा रही है। हाँ जी चलिए स्टार्ट करते हैं। बिल्कुल सही है, सही, सभी को गुड इवनिंग। सिरसा आठ गुरुजी मार दिया, अरे कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ, सब ठीक हो जाएगा। देखो हाँ, अगर मुश्किल है तो सभी के लिए मुश्किल है, ठीक है। चलो देखते हैं भाई क्या है पेपर में। पहला क्वेश्चन रीजनिंग का है बच्चों, ठीक है। दूसरा भी रीजनिंग का है, तीसरा इकोनॉमिक्स, ये आ गया भाई सिटिंग अरेंजमेंट। हाँ भाई क्वेश्चन नंबर एट से शुरू करते हैं। स्पीड टाइम डिस्टेंस का क्वेश्चन है। क्या कहता है जी क्वेश्चन नंबर एट में देखो, कहता है एक ट्रेन एक कार की गति के बीच का अनुपात, ठीक है, यानी एक ट्रेन है और एक कार है, उनकी जो स्पीड का रेशियो है ना भाई अठारह रेशो तेरह है, एटीन रेशो थर्टीन है। साथ ही एक बस ने 480 किलोमीटर की दूरी जो है वो 12 घंटे में तय की है, ठीक है। एक बस जो है उसने 480 किलोमीटर की दूरी 12 घंटे में तय की है और बस की गति जो है ना वो ट्रेन की गति से क्या है, फाइव बाय नाइन है, ठीक है। जो बस की गति है वो फाइव बाय नाइन है, किसका भाई, ट्रेन की गति का। तो कार जो है वो 5 घंटे में कितनी दूरी तय करेगी, the distance covered by the car in 5 hours. देखो भाई कार से दूरी तय करवानी है तो अपने को सबसे पहले क्या मालूम होना चाहिए, कार की स्पीड मालूम होनी चाहिए। तो अपना जो फोकस रहेगा वो कहाँ रहेगा भाई, कार की स्पीड पे फोकस रहेगा। कार की स्पीड आ जाए तो उसे डिस्टेंस कवर करवा लेंगे आप, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो सबसे पहले फोकस किसके ऊपर करें, कार की स्पीड पे। तो भाई देखो सबसे पहले मैं क्या निकालूंगा, बस की स्पीड निकालूंगा। बस जो है वो 480 किलोमीटर की दूरी 12 घंटे में तय करती है, तो 12 चौके 48 यानी कि 40 किलोमीटर प्रति घंटा। भाई ये 40 किलोमीटर प्रति घंटा क्या आ गया बच्चों, ये बस की स्पीड आ गई। क्या आ गई, बस की स्पीड। अब कहता है बस की गति ट्रेन की गति का फाइव बाई नाइन है। अरे ट्रेन की गति है ना, इसका फाइव बाई नाइन करते हैं तो सामने बस आती है यानी कि 40 आता है। ट्रेन का फाइव बाई नाइन करते हैं तो बस की गति आती है, तो ट्रेन की गति टी, उसका five by nine equals to forty, उसको 9 से मल्टीप्लाई कर दिया, डिवाइड बाय में 5 आ गया, तो पंजू अट्ठे चालीस, आठ नहीं में बहत्तर, तो ट्रेन की गति जो है वो 72 आ गई। अब प्यारे बच्चों ये देखो कि ट्रेन और कार का रेशो कितना है, 18 और 13। ट्रेन की गति 18 नहीं 72 है, तो 18 का कितने गुना, 4 गुना, तो कार की गति 13 का 4 गुना कितना हो जाएगा, 52। तो जो कार की गति है वो कितनी है बताओ भी, 52 है, 52 है। तो भाई कार जो है 5 घंटे में कितनी दूरी तय करेगी, तो 52 को किससे मल्टीप्लाई करवा देंगे आप, 5 से मल्टीप्लाई करवा देंगे, तो 52 पंजे कितना हो जाएगा भाई, 260, 260। तो 260 किलोमीटर जो है वो हमारे क्वेश्चन का क्या रहेगा बताओ भाई, आंसर रहेगा। तो भाई इसका आंसर आ जाएगा 260 किलोमीटर। इस टाइप से आपको ये क्वेश्चन करना चाहिए था। सभी को हो गया क्लियर? बिल्कुल ठीक है। तो इस टाइप से हम लोग इसको करेंगे भाई। हाँ बिल्कुल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। रीजनिंग का क्वेश्चन है, दंड संहिता। हाँ अरे भाई ये तो क्लास का बिल्कुल सेम करवाया क्वेश्चन आ गया। देखो दो बर्तन है ए और बी में, दूध और पानी का मिश्रण पांच अनुपात तीन में है और दो अनुपात तीन में है। जब मिश्रण में आधा दूध आधा पानी वाला एक मिश्रण बनाने के लिए मिलाया जाता है तो निश्चित रूप से किस अनुपात में मिलाया जाना चाहिए। ठीक है भाई, आपको करवाया हुआ है ये टॉपिक भी एज it is. तो ये है मिल्क, ये है वाटर, ठीक है भाई। अच्छा, बर्तन ए और बर्तन बी, ठीक है। बर्तन ए में है दूध और पानी का अनुपात है पांच और तीन, और दूसरे में है दो और तीन। जब मिश्रण में आधा दूध आधा पानी वाला मिश्रण बनाने के लिए मिलाया जाता है तो उन्हें निश्चित रूप से किस अनुपात में लिया जाना चाहिए? यानी इनको मिलाया जाता है और आधा दूध और आधा पानी बन जाता है, मतलब आधा दूध आधा पानी का मतलब वन रेशो वन। और ये चीज करवाई हुई है। क्या करना है, जब भी चीजों को मिक्स करना है तो टोटल क्वांटिटी क्या होनी चाहिए, सेम। बिना टोटल क्वांटिटी सेम किए आप मिक्स नहीं कर सकते। तो भाई पांच और तीन कितना हो गया आठ, दो और तीन कितना हो गया पांच, और एक और एक कितना हो गया भाई दो। आठ को पांच को दो को कहां इक्वल कर सकते हो बताओ आप? चालीस पे, फोर्टी पे इक्वल हो सकता है। तो फोर्टी बनाने के लिए इसको पांच से मल्टीप्लाई, इसको आठ से मल्टीप्लाई और इसको बीस से मल्टीप्लाई भाई। तो पांच की पांच के साथ तो मिल्क हो गया बताओ भाई पच्चीस। अच्छा, आठ की दो के साथ दूसरे में मिल्क हो गया सिक्सटीन, और बीस की एक के साथ बीस। तो भाई ऐसा है देखो, पहले में था पच्चीस, दूसरे में था सोलह, और मिलाने के बाद कितना हो गया बीस। एलिगेशन मेथड लग गया, बीस में से सोलह गया चार और पच्चीस में से बीस गया पांच, तो चार रेशो पांच, फोर रेशो फाइव जो है वो हमारे क्वेश्चन का क्या रहेगा बताओ भाई, आंसर रहेगा। चार अनुपात पांच जो है वो हमारे क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल एक्यूरेट आंसर बच्चों इसका रहेगा भाई, ठीक है। तो हमारे शेर के तो दोनों क्वेश्चन गलत है भाई। आगे देखते हैं, ये भी, ये भी रीजनिंग का है,
सर ये कौन की
एक है सोलह
सोलहवां
बीस पंद्रह बाईस तो
रीजनिंग है भाई, ठीक है। नाइन बाई
ये आ गया सर।
हाँ बिल्कुल, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन परसेंटेज का क्वेश्चन है भाई। क्या कहता है, एक मूर्तिकार द्वारा भी कोई भी मूर्ति बनाने वाला है, संगमरमर की मूर्ति को उकेरा जा रहा है, मतलब क्रेव्ड, समझ गए, उकेरा का मतलब समझ गए, घिस घिस के जैसे मूर्ति नहीं बनाते, इस टाइप से जो मूर्ति जो है वो क्या की जा रही है, बनाई जा रही है। पहले सप्ताह में पैंतीस परसेंट जो है वो काट दिया जाता है, दूसरे सप्ताह में शेष का मतलब जो रिमेनिंग बचा हुआ है उसका बीस परसेंट जो है वो काट दिया जाता है, और तीसरे सप्ताह में शेष का पच्चीस परसेंट काट दिया जाता है। अंतिम मूर्ति बनाने के लिए पॉलिश किया जाता है। अंतिम मूर्ति का वजन जो है अड़तालीस पॉइंट सेवन फाइव एल बी एस है, तो संगमरमर के मूल टुकड़े का वजन जो है वो कितना था भाई? कोई भी चीज है वो अपने आप में क्या मानी जाती है, हंड्रेड परसेंट मानी जाती है, ये चीज मैंने बताई हुई है आपको। तो कोई भी चीज है, मूर्ति स्टार्टिंग में क्या मानोगे, सौ परसेंट मानोगे कि मूर्ति में जो संगमरमर था वो कितना था भाई, सौ परसेंट था, हंड्रेड परसेंट जो है वो हमारा था भाई। उसमें से पहले सप्ताह में पैंतीस परसेंट काट दिया जाता है। अगर सौ में से पैंतीस परसेंट अगर काट दिया जाएगा तो शेष कितना रह जाएगा बताओ भाई, पैंसठ परसेंट, सिक्सटी फाइव परसेंट जो है वो रह गया। अब क्या कहता है भाई, कहता है शेष का 20 परसेंट, अरे पैंसठ परसेंट बचा हुआ है, इसका 20 परसेंट, तो पैंसठ का 20 परसेंट कितना होता है, मतलब इसका वन बाय फाइव, क्योंकि 20 परसेंट का मतलब एक बटा पांच होता है, तो पैंसठ का एक बटा पांच कितना हो जाएगा, तेरह पंजे पैंसठ, यानी कि इसमें से तेरह और काट दिया, जो परसेंटेज दिख तो रहा है बीस, लेकिन एक्चुअल वैल्यू में कितना होगा तेरह, तो पांच में से तीन गया दो, छह में से एक गया पांच, ठीक है, तो बावन परसेंट जो है वो हमारा बच गया है। कितना बच गया, बावन परसेंट। अब शेष का 25 परसेंट, तो जो बावन है ना, बावन का 25 परसेंट, पच्चीस परसेंट का मतलब फिर से एक बटा चार होता है, और बावन का एक बटा चार, तेरह चौके बावन, यानी इसका 25 परसेंट का मतलब कितना हो गया भाई, तेरह। तो बावन में से फिर से तेरह गया, तो बारह में से तीन गया नौ, और चार में से एक गया तीन, उनतालीस परसेंट शेष रह गया भाई। कितने परसेंट शेष रह गया, उनतालीस परसेंट, थर्टी नाइन परसेंट। अच्छा भाई अब कहां करें, जगह देखो, परसेंटेज में रह गया थर्टी नाइन परसेंट और वैल्यू में रह गया अड़तालीस पॉइंट पिचहत्तर, तो भाई क्या हो जाएगा, अड़तालीस पॉइंट पिचहत्तर के बटे में कितना हो जाएगा सौ, ठीक है, और डिवाइड बाय में थर्टी नाइन और इंटू में एक और सौ हो जाएगा, ठीक है। और ये डेसिमल जो है ये आप लोग क्या कर लेना भाई, खत्म कर लेना ये वाला डेसिमल जो है, ठीक है, क्योंकि जो अड़तालीस पॉइंट सात पांच था इसके नाम का डेसिमल जो है यहां पर हमारा आ गया है, ठीक है। अच्छा अब इसको काट लो, सौ से तो सौ हमारा क्या हो जाएगा, कंप्लीटली कट जाएगा, ठीक है। तो भाई देखो या तो कंप्लीट कट सकता हो यो, या फिर तेरह तीन तीन करके काट लो भाई, बारह और बारह कट जाएगा पूरा पूरा, एक सौ पच्चीस पे कट रहा है पूरा, तो ये 125 पे कट गया। 125 एलबी जो है ये बच्चों हमारे क्वेश्चन का क्या रहेगा, आंसर रहेगा भाई। आ गई सबको बात समझ में, ठीक है। अब ऐसा है देखो, ये जो है थर्टी एट क्वेश्चन, ये आपका बोडोमास रूल के ऊपर फॉलो करता है। सात की पावर तीन, तीन चार तीन, भाई सात का क्यूब तीन सौ तैंतालीस होता है, इनटू में क्या हो जाएगा, लेकिन वैसे अगर इसके ऊपर प्योर बोडोमास नियम लगाओ ना, तो प्योर बोडोमास तो ये कहता है, अच्छा ये रेज नहीं होता, ये उसकी की कैलकुलेशन है। प्योर बोडोमास ये कहता है सात की पावर तीन इंटू में पहले तीन की पावर तीन को ना छह की पावर दो से डिवाइड करवाएंगे, क्योंकि बोडोमास कहता है पहले डिवाइड को सोल्व करेंगे, मल्टीप्लाई को बाद में करेंगे। तो भाई तीन की पावर तीन कितना हो जाएगा, तीन की पावर तीन, अरे बताओ, तीन इंटू तीन इंटू तीन, छह की पावर दो, छह इंटू छह, तो फिर तीन दूनी छह, फिर तीन दूनी छह, और तो कोई विकल्प ही नहीं बचता, ठीक है। सात की क्यूब कितना हो गया, तीन सौ तिरतालीस, सात की क्यूब हो गया तीन सौ तिरतालीस, और इंटू में कितना हो जाएगा तीन, तो तीन तिया नौ, चार तिये बारह, और तीन तिये नौ और एक दस, वन जीरो टू नाइन के डिवाइड बाय में कितना हो जाएगा बताओ भाई, four, one zero two nine divide by में फोर, ठीक है भाई, क्या आ जाएगा
B sir.
डी आएगा, ठीक है। तो 257.25 दिस इज आवर आंसर। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा ये रहेगा भाई, ठीक है। चलिए आगे क्वेश्चन की बात करते हैं भाई। क्वेश्चन नंबर 39 हो गया, 38 सॉरी। आगे है भाई,
चौवालीस एवरेज का।
अरे बिल्कुल एज इट इज करवाया हुआ क्वेश्चन, बिल्कुल एवरेज का। देखो एक क्रिकेट खिलाड़ी के 30 इनिंग का औसत 40 रन है भाई, 30 पारियों का औसत कितना है बताओ भाई? 40 रन। उसके अधिकतम स्कोर न्यूनतम स्कोर से कितने रन ज्यादा है बताओ भाई? 100 रन ज्यादा है। तो इसके अंदर क्या कर लेते हैं हम लोग, ये लिख के चलते हैं कि हाईएस्ट माइनस का लोएस्ट कितना है बताओ भाई? 100 रन। हाईएस्ट माइनस का लोएस्ट कितना है बताओ भाई? 100 run. If these two innings are not included, यदि इन दो पारियों को शामिल ना किया जाए तो शेष 28 पारियों का औसत जो है वो 38 रन है। Then the average of remaining 28 innings is 38 runs. तो भाई the lowest score of the player is, भाई जो खिलाड़ी है उस खिलाड़ी का न्यूनतम स्कोर जो है वो हमारा कितना होगा, क्या होगा, ये बात आपसे पूछी गई है भाई। तो यानी अपने को ना हाईएस्ट प्लस का लोएस्ट स्कोर निकाल दें तो बात बन जाएगी। वो कैसे निकालेंगे, देखो 40 का 30, तो 40 का 30, 40 इंटू 30 कितना हो गया भाई 1200। उसके बाद शेष दो पारियां हटा दी, 30 में से दो हटा दी तो बच कितनी गई 28। 28 पारियों का एवरेज जो है वो कितना रह गया 38। 28 इंटू 38 करेंगे तो कितना हो जाएगा 1064। क्या देखना, मल्टीप्लाई करके देखना भाई, 1064 ही आता है शायद से। तो ये बच गया भाई 136, ठीक है, ये बच गया हमारा कितना 136। अरे हाईएस्ट और लोएस्ट का 136 है। अब मैंने बताया था इसमें दो चीजें पूछी जाती हैं, या तो हाईएस्ट स्कोर या फिर लोएस्ट स्कोर। जब हाईएस्ट पूछे तो जोड़ के दो से भाग दे दो, लोएस्ट पूछे तो माइनस करके दो से भाग दे दो। तो भाई क्या पूछा है, लोएस्ट स्कोर पूछा है, 136 माइनस का 100, 36 डिवाइड बाय में 2, तो कितना हो जाएगा 18, 18। 18 जो है ये हमारे क्वेश्चन का क्या रहेगा बच्चों, आंसर रहेगा भाई, ठीक है। इस टाइप से आप ये क्वेश्चन कर सकते थे। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। रीजनिंग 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 बहुत डीप आई हुई भाई। If this is for physics, ये देखो भाई क्वेश्चन नंबर 65, ठीक है। मैंने बताया था एचसीएफ एलसीएम के क्वेश्चन आते जरूर हैं, लेकिन ये नहीं बताया था कि इतने मुश्किल आते हैं, ठीक है। क्या कहता है, बाकी मुश्किल नहीं है, बहुत आसान है ये। कहता है ए की क्यूब और बी की क्यूब और ए की पावर 4 माइनस बी की पावर 4। आपको क्या बताना है भाई, इसका एलसीएम, लघुत्तम समावर्तक बताना है। लघुत्तम समावर्तक का मतलब होता है लोवेस्ट कॉमन मल्टीपल, बस कुछ नहीं है। एग्जामिनर जो है अलजेब्रा और एचसीएफ एलसीएम दोनों चैप्टर्स की नॉलेज चेक करना चाहता था बच्चे की, और दोनों ही करवाए क्वेश्चंस है क्लास में। जो ए की क्यूब प्लस बी की क्यूब है, इसका फॉर्मूला उतार दो बस जरा। आप क्या उतार दोगे, कई बच्चे जो ना ए बी देख के छोड़ देंगे, इसका हौसला टूट जाएगा। अरे ए प्लस बी और क्या हो जाएगा, A square plus B square और माइनस का ए बी, इसका तो ये फॉर्मूला है। अच्छा भाई, ए की पावर चार माइनस बी की पावर चार है, इसको ना आप क्या करो, ए की पावर दो की पावर दो और माइनस में बी की पावर दो की पावर दो में तोड़ो, तो ये A square minus B square के फॉर्मेट में दिखेगा आपको, ए प्लस बी और ए माइनस में बी। तो इसका नजर आएगा या तो A square plus B square और नजर आएगा ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर। लेकिन जो आपको ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर नजर आएगा ना, उसको फिर से तोड़ देंगे हम A plus B A minus B में। तो मैं यही तोड़ के लिख रहा हूं स्पेस का अभाव होने की वजह से। अरे यार देखो, ये टूट जाएगा ए प्लस बी और इंटू कितना हो गया ए माइनस का बी। अब देखो दोनों में सबसे पहले कॉमन ढूंढने की कोशिश करते हैं, ए प्लस बी और ए प्लस बी क्या नजर आया, कॉमन। तो भाई हम एलसीएम के लिए ए प्लस बी को क्या कर सकते हैं, ले सकते हैं। उसके बाद में आगे क्या आ जाएगा हमारा कि A square plus B square minus का ए बी, ठीक है भाई। तो A square B square minus का ए बी, क्या प्लस का ए बी हो सकता है? बिल्कुल नहीं हो सकता, ठीक है। और यहां A square plus B square और ए प्लस बी है, तो सबसे पहले इसको भी हम क्या कर सकते हैं भाई, A square plus B square और ए माइनस बी के साथ क्या कर सकते हैं, मल्टीप्लाई हम लोग इसको कर सकते हैं। तो भाई क्या आ जाएगा बताओ, ए स्क्वायर इंटू ए तो क्या हो जाएगा, ए की cube, A square into A जो है वो ए की क्यूब हो जाएगा, और यहां हो जाएगा माइनस का बी ए स्क्वायर और प्लस का ए बी स्क्वायर, ठीक है भाई। और बी स्क्वायर इंटू बी क्या हो जाएगा, माइनस में बी की क्यूब, माइनस में बी की क्यूब। तो भाई ये हमें नजर आ जाएगा ए की क्यूब माइनस बी की क्यूब के फॉर्मेट में। और अगर यहां से हम लोग क्या लेते हैं, प्लस का ए बी कॉमन लेते हैं, अगर हम प्लस का ए बी कॉमन लेते हैं तो यहां से बी बचेगा और यहां से क्या बचेगा भाई हमारा माइनस का ए बचेगा। फॉर्मेट तो बहुत ज्यादा क्या हो जाएगा, ये आपका लेंथी हो जाएगा, लेकिन इसके हिसाब से अब आपको ना कॉमन देखना पड़ेगा कि किसकी मल्टीप्लाई करेंगे, इनकी मल्टीप्लाई के बराबर जो है वो हमारा बच जाए भाई, ठीक है। तो ए प्लस बी हो गया, A square plus B square हो गया और ए की क्यूब प्लस बी की क्यूब हो गया। तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो इसका क्या रहेगा, आपका एक्यूरेट आंसर रहेगा। यहां उसने क्या किया, ए की क्यूब बी की क्यूब फॉर्मेट को ना तोड़ के नहीं देखा, अगर वो तोड़ के देखेगा तो ये सेम चीज जो है वो आपको क्या आ जाएगी, नजर आ जाएगी भाई।
आगे देखते हैं, अ, 66 कहता है एक घन को 343 टुकड़ों में काटने के लिए न्यूनतम, इंग्लिश में पढ़ते हैं भाई, what is the minimum number of cuts are required. अच्छा क्यूब का है क्या, मैं उसको मेंसुरेशन के हिसाब से ले गया था। एक पास से में नहीं और क्वेश्चन देख लेते हैं एक बार। सतासीवां क्वेश्चन देखो भाई, सतासीवां क्वेश्चन कहता है 1.6 और 6 के ऊपर क्या लगी हुई है, बार, ठीक है, बार जहां पर बार बार जाया जाता है, मतलब जो बार बार रिपीट हो वो हमारी क्या होती है, बार होती है। तो इसके लिए मैंने ऐसा सिखाया है 1 प्लस में 0.6 के ऊपर बार, इसको अलग लिख लिया करो भाई, ठीक है। और बार को हटाने के लिए क्या लगाया जाता है बताओ भाई, अरे बार को हटाने के लिए क्या लगाएंगे, 9। तो भाई 0.6 है तो 6 के अपॉन में कितना हो जाएगा, 9, और यहां पर क्या पड़ा है, 1, ठीक है। आगे इसको सोल्व करना चाहते हो तो कर सकते हो भाई। हमारा जो एलसीएम है वो कितना आ जाएगा बताओ भाई, इसके केस में 9, 9 प्लस का 6, 9 और 6 कितना हो गया, 15 के बटे में 9, 3 पंजे 15, 3 तीन 9, फाइव बाई थ्री, पांच बटे तीन जो है ये हमारे क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा ना, नीला, ठीक है। तो भाई फाइव बाई थ्री जो है वो हमारे क्वेश्चन का क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा भाई। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। बस भाई अब बच गई हिंदी और इंग्लिश जो मैं लास्ट में लेके आऊंगा आप लोगों के लिए, ठीक है। अभी रीजनिंग वाले सर आ रहे हैं, रीजनिंग की क्लास जो है वो स्टार्ट हो जाएगी। तो रीजनिंग के क्वेश्चंस का सोल्यूशन देखिए जल्दी से, और फिर उसके बाद जीएस और फिर हिंदी इंग्लिश और जो साइंस है वो मैं करवाऊंगा आपको। तो अभी वेट कीजिए इतने। आइए सर रीजनिंग स्टार्ट करते हैं।
हाँ जी, गुड इवनिंग एवरीवन। पेपर आप सभी ने देख लिया होगा भाई कि कैसा आया हुआ है, और रीजनिंग के जो क्वेश्चन है, रीजनिंग और मैथ के क्वेश्चन बड़े अच्छे क्वेश्चन दे रखे हैं। लगभग जैसा पैटर्न उम्मीद कर रहे थे वैसा ही पैटर्न आया हुआ है रीजनिंग और मैथ में। देखो रीजनिंग का जो पहला क्वेश्चन है उसके अंदर क्या आप लोगों को दे रखा है। फर्स्ट क्वेश्चन में रीजनिंग के में क्या दे रखा है आप लोगों को, देखो इसमें दे रखा आपको 7 13, उसके बाद 24 है, फिर आपको 45 दिया गया है। नेक्स्ट सीरीज आप लोगों से पूछी गई है, बताओ भाई क्या आएगी? 86 आएगी। क्या करेगी? गुणा में दो माइनस में एक, तेरह को दो से गुणा करेंगे छब्बीस माइनस में दो, चौबीस को दो से गुणा करेंगे अड़तालीस माइनस में तीन, और पैंतालीस को दो से गुणा करेंगे नब्बे माइनस में चार। आंसर कितना आ गया आपका छियासी। तो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर कितना एटी सिक्स आप लोगों का राइट आंसर रहेगा, छियासी जो है बिल्कुल राइट आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, इसके बाद अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन जो है नॉन वर्बल रीजनिंग का है, और ये सुबह भी शिफ्ट में भी आया हुआ था, एम्बेडेड फिगर का क्वेश्चन, सन्निहित आकृति जो होती है। देखो ये वाली जो फिगर है ना, ये ये ऐसी फिगर किस आकृति के अंदर छिपी हुई है ये आपको बताना है। जब इसको ध्यान से देखोगे तो आकृति जो आपके ऑप्शन नंबर डी है, देखो ये यहां से यहां तक आया, फिर इस तरीके से गया, फिर ये ऐसे हो गया, ऐसे यहां पर ये यहां तक आया और फिर ऐसे हो गया। तो आकृति नंबर डी में क्या है आप लोग का छिपा हुआ है। तो इसका राइट जो आंसर होगा वो क्या होगा आपका ऑप्शन नंबर डी। डी किस में आपका ए में दिया गया है। ठीक है, डी ऑप्शन किस में, डी जो आकृति वो किस में दी गई, ऑप्शन नंबर ए में। तो ये भी ध्यान रखना है, कहीं आप लोग डी को टिक करके आ जाओ। ठीक है, नेक्स्ट, इसके बाद क्वेश्चन अगला हमारा क्वेश्चन नंबर पांच। क्वेश्चन नंबर पांच के बेस पर आपसे तीन क्वेश्चन पूछ लिए गए। क्वेश्चन नंबर पांच के बेस पर कितने क्वेश्चन पूछे गए भाई, तीन क्वेश्चन पूछे गए। और ऐसा एक पजल का क्वेश्चन जो है सुबह भी आया हुआ था। देखो एक सर्कल आप लोगों को गिवन है, ये सर्कल हो गया, इसमें कितने लोग बैठे हुए, इसमें बैठे हुए छह लोग। ठीक है, दो तीन चार, ये पांच और ये छह। ठीक है, छह व्यक्ति है और एक वृत्त के इर्द गिर्द बैठे हुए एक दूसरे के सामने है। ठीक है, बी ए और सी के कहां है, बीच में। तो बी बीच में हो गया किसके, ए और सी के। यहां पर ए या सी, तो यहां भी कौन, ए या फिर सी। आगे दे रखा है कि बी ए और सी के बीच में, ई कहां पर है, डी और एफ के बीच में। तो ई हो गया बीच में किसके, डी और एफ के। यहां पर डी और एफ में से कोई एक, और यहां भी डी और एफ में से कोई एक। लेकिन अगली लाइन से बात स्पष्ट हो जाती है कि एफ ए के सीधे कहां है, सामने बैठा हुआ है। तो एफ कहां बैठेगा, ए के बिल्कुल सामने। तो एफ बैठेगा भाई ए के सामने। तो मैंने मान लिया कि यहां पर बैठा हुआ एफ और ये किसके सामने है, ए के सामने। तो एफ हो गया ए के सामने और ई के कहां पर है, दाएं। तो देखो जब यहां पर बैठेगा तो ये कहां होगा, ई के बाईं साइड हो जाएगा। लेकिन एफ होना कहां चाहिए, ई के दाईं साइड। तो इसका मतलब यहां पर कौन बैठेगा, यहां पर बैठेगा एफ। तो यहां कौन हो जाएगा, यहां आप लोगों का कौन हो जाएगा, यहां हो जाएगा आपका डी। यहां पर डी है, तो यहां पर अगर डी है तो ए के सा, सामने कौन है, एफ है, तो यहां कौन आ जाएगा आपका, सी आ जाएगा। इस तरीके से इसकी शीटिंग हो जाएगी। ठीक है, अब पहला क्वेश्चन क्या है कि डी निम्नलिखित में से किस युग्म के बीच में है। तो डी देखो भाई किसके युग्म के बीच में बैठा हुआ है, ई और ए के बीच में बैठा, तो राइट आंसर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर बी आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, फिर दे रखा है कि डी के तुरंत बाएं कौन है, तो देखो इस साइड तो होगा इसका दायां और इस साइड क्या होगा इसका बायां होगा। तो डी के बाईं ओर कौन बैठा हुआ है, ए बैठा हुआ, तो राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का राइट आंसर हो गया। ठीक है, फिर है यदि बी और ई का स्थान बदल लें, किसका स्थान बदल लें, बी और ई का, तो देखो बी की जगह पर आ गया ई और ई की जगह पर कौन चला गया, बी। बी और ई का स्थान बदल लें और सी और डी का स्थान बदल लें, तो सी की जगह पर कौन आ गया, डी, और डी की जगह पर कौन चला गया, सी चला गया। तो इसमें पूछा गया कि निम्नलिखित युगों में से किसके बीच में होगा कौन, ए। तो ए अब किसके बीच में, देखो ई और सी के बीच में है, तो राइट आंसर क्या आ गया, ई और सी, जो कि किसमें, ऑप्शन नंबर डी में जो दिया गया है, तो राइट आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर डी होगा। ठीक है, तो ये थे भाई आपके रीजनिंग के अब तक के क्वेश्चन, पांच क्वेश्चन यहां तक हो चुके आप लोगों के। ठीक है, नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दस। क्वेश्चन नंबर दस को ध्यान से देखेंगे भाई। अच्छा, नो भी रीजनिंग, नो रीजनिंग का नहीं भाई, नो कंप्यूटर का है, ध्यान से देखो। नौ नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया, कीबोर्ड पूछा गया है। ठीक है, तो ये कंप्यूटर का है। नेक्स्ट देखिए कि एक केंद्रीय बिंदु से दक्षिण की ओर पैंतीस किलोमीटर चला एक व्यक्ति, कहां गया, साउथ में। तो आपको पता है कि साउथ कहां होता है, नीचे की डायरेक्शन क्या होती है हमारी, साउथ होती है। साउथ में गया भाई ये पैंतीस, फिर कहां मुड़ गया ये, लेफ्ट में, लेफ्ट इस साइड होगा, तो लेफ्ट में मुड़ा और कितना चला, सत्रह किलोमीटर है तो किलोमीटर, मीटर है तो मीटर भाई। फिर से लेफ्ट में, फिर लेफ्ट कहां होगा, ऊपर की तरफ, फिर कितना, पैंतीस। तो आपसे क्या पूछा है, कितना दूर है, तो ये दूरी चेक कर लो कितनी होगी, सत्रह किलोमीटर है तो किलोमीटर और मीटर है तो मीटर। आंसर आ गया ऑप्शन नंबर ए आप लोगों का क्या होगा, सही आंसर होगा। कर लोगे, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, दस के बाद, दस के बाद भाई जो क्वेश्चन होगा वो आ गया आपका क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, क्वेश्चन नंबर चौदह। ये आपका मिरर इमेज का क्वेश्चन है। सुबह भी पैटर्न सेम था, दो ही क्वेश्चन थे नॉन वर्बल रीजनिंग के, एक एम्बेडेड फिगर का, एक मिरर इमेज का। देखो जो चीज मिरर के जितना पास में वो हमेशा पास ही रहेगी। देखो अब ये चीज तो बदलेगी नहीं, लाइनें तो लाइनें तो ऐसे कैसी रहेगी। तो आर क्या हो जाएगा, आर आपका इस तरीके से बनेगा, ठीक है। और आर इस तरीके से किस फिगर में, इसमें तो है नहीं, इसमें तो उल्टा हो गया, ऑप्शन नंबर ए गलत, बी में सेम टू सेम हो गया, ये भी गलत, सी में जे आ गया, ये भी गलत, तो बच कौन गया, डी। तो राइट आंसर क्या है इसका, ऑप्शन नंबर डी आप लोग का राइट आंसर है, सही है। तो भाई जो भी बच्चे एक बार फेसबुक पर जुड़े हुए सभी बच्चे career booster के यूट्यूब चैनल पर आ जाए, वहां पर आप सभी कमेंट जो हो दिखाई देंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई आपका घड़ी का। ये क्वेश्चन देखिए, घड़ी के लिए आप लोगों को क्या फॉर्मूला बताया गया पहले, ठीक है। घड़ी के लिए फॉर्मूला क्या बताया गया है कि थर्टी एच माइनस में ग्यारह बटे दो M is equal to plus minus क्या एंगल, ये आप लोगों को बता रखा है। तो देखो तीस गुणा में एच की वैल्यू कितनी यहां पर, तीन, माइनस के ग्यारह बटे दो M is equal to angle कितने डिग्री का दे रखा है, पचहत्तर का। तो तीस गुणा में तीन नब्बे माइनस का ग्यारह बटे दो एम इक्वल किसके, पचहत्तर के। तो क्या होगा, माइनस का ग्यारह बटे दो एम यहां रह जाएगा और पचहत्तर में से किसको घटा देंगे, माइनस का नब्बे। तो ये कितना बच गया, माइनस के ग्यारह बटे दो एम, ठीक है, माइनस के तो हो गया ग्यारह बटे दो एम, और उस साइड कौन चला गया, माइनस का ग्यारह बटे दो एम, उस साइड हो गया माइनस का पंद्रह, तो माइनस से माइनस कैंसिल, एम की वैल्यू पंद्रह बटे क्या हो जाएगी, पंद्रह गुणा में दो बटे ग्यारह, तो तीस को किससे भाग करना है, ग्यारह से, तो ग्यारह से भाग करो, ग्यारह दूनी बाईस, बच गया कितना आठ, तो आंसर आ गया दो सही आठ बटे ग्यारह मिनट, जो कि किसमें, जो कि ऑप्शन नंबर ए में आप लोगों को दे रखा है। तो इसका जो राइट आंसर होगा होगा तीन बजकर दो सही आठ बटे ग्यारह मिनट पर कितने डिग्री एंगल बनेगा, पचहत्तर डिग्री का एंगल बन जाएगा। कर लोगे सभी? नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है भाई क्वेश्चन नंबर छत्तीस। क्वेश्चन नंबर छत्तीस में देखेंगे क्या है, अल्फा न्यूमेरिक सीरीज है, सीरीज आप लोगों को दे रखी है। इसमें दे रखा है कि ऐसे कितने छह है इस सीरीज के अंदर जिससे ठीक पहले तो नौ आए लेकिन बाद में चार नहीं आना चाहिए। तो देखो सबसे पहले मैं यहां से शुरुआत करूं, यहां पर क्या मिला आप लोगों को, यहां पर मिला आपको छह, लेकिन छह से पहले कौन नहीं है, नौ नहीं है, ये इनवैलिड हो गया। आगे गए छह मिला, छह से पहले कौन है, नौ है, बाद में चार नहीं, तो एक तो ये बन गया। आगे गए छह है, छह से पहले नौ नहीं है, तो ये भी इनवैलिड हो जाएगा। आगे छह है, छह से पहले नौ है, लेकिन बाद में कौन हो गया, चार, तो ये गलत हो जाएगा। उसके बाद आगे छह है, छह से पहले नौ है, बाद में सात है, तो ये भी क्या वैलिड है। उसके बाद छह है, छह से पहले नौ है, लेकिन बाद में चार, तो ये भी क्या हो गया, इनवैलिड। तो ऐसे कितने हैं, दो है, ठीक है। तो आंसर क्या आ जाएगा आप लोगों का, दो आ जाएगी कि दो बार छह ऐसा आया है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, छत्तीस के बाद हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर thirty nine. Question, question number thirty nine में क्या आप लोगों को दे रखा है कि कौन सा अक्षर पांचवा होगा, कौन सा अक्षर दाईं ओर से पांचवा होगा। दाईं साइड कौन सी होती है, जो आप लोगों का राइट हैंड है, तो राइट साइड से पांचवा, लेकिन करना क्या है कि पहले और दूसरे को, तीसरे और चौथे को, और आगे भी ऐसे क्या करो अक्षरों को आपस में बदल लो। तो राइट साइड ये दोनों को बदला, ई टी, फिर क्या है एन और ए दोनों बदल जाएंगे, ए एन, फिर कौन है ओ आई, तो क्या बदला यहां पर आई और यहां पर कौन ओ, तो कौन आएगा आई आ जाएगा पांचवा, तो आंसर क्या आ जाएगा आप लोगों का आई आ गया, ठीक है। चाहे इसको इस साइड से बदल लो, चाहे इस साइड से बदल लो, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, इसके बाद देखते हैं भैया अगला क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है अपना, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 53, तिरपनवा क्वेश्चन है, जो कि किसका है, जो कि डाइस का क्वेश्चन है, ठीक है। देखो बड़ी आसानी से पहचान जाओगे, दोनों में कॉमन क्या है भाई, डॉलर कॉमन है। हम क्या करते हैं, क्लॉकवाइज चलते हैं, तो क्लॉकवाइज चलो। यहां पर पहले कौन मिला आपको, डॉलर, फिर परसेंटेज दे रखा है, फिर अगला सिंबल स्टार का है, यहां पर क्या है डॉलर का है, फिर क्या दे रखा है प्लस का, और फिर ये वाला सिंबल है। अब देखो डॉलर के अपोजिट डॉलर तो आ नहीं सकता, तो पूछा क्या गया, एक सिंबल नया कौन सा बच गया, ये वाला सिंबल आपका नया बच गया, तो यहाँ पर ये वाला सिंबल क्या हो जाएगा आप लोग का आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये कहाँ है, ये आपका ऑप्शन नंबर बी में आप लोगों को गिवन है। ठीक है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। ऐसे सारे क्वेश्चन भाई आप लोगों को करवाए हुए हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 55। क्वेश्चन नंबर 55 जो है वो लेटर कोडिंग की सफलिंग का क्वेश्चन है। ठीक है, तो लेटर्स को क्या किया गया, सफल किया गया। क्या लिखा गया कि rainbow, R A I N B O W. देखो ये पहला अल्फाबेट, ये दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा और सातवां। तो देखो दिया क्या गया आपको कि B O W N R A I. तो पहले अल्फाबेट आया पांचवा, फिर आया छठा, फिर आया सातवां, फिर चौथा, फिर पहला, दूसरा, तीसरा। यही हम लोग यहां पर करने वाले। क्या दे रखा आपको, जर्मनी। जर्मनी में दे रखा है तो क्या करेंगे कि पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, तो पहले ए एन वाई, फिर एम आ गया, फिर जी ई आर। ये चेक कर लो किस ऑप्शन में है। ठीक है, ये आपका बनेगा A N Y M G E R, option number A क्या हो जाएगा आप लोगों का, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है भाई 55 के बाद अगला क्वेश्चन, 55 के बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 66। क्वेश्चन नंबर 66 में क्या दे रखा है कि जब आप लोगों को क्यूब करवाया गया तो आपको बताया था कि जब क्यूब को काटना होता है कितनी बार आप लोगों को बताया है यूज ऑफ नाइफ, चाकू का प्रयोग कितनी बार होगा, तो उसके लिए फॉर्मूला आप लोगों को लिखा रखा है कि three into N minus one. कितने टुकड़े हैं, 343। किसका क्यूब है 343? 7 का। तो एन की वैल्यू कितनी, 7। 7 माइनस एक कितना बचा, 6 और 3 छीके 18। इसका आंसर कितना आ गया आप लोगों का, 18 आंसर आ गया। ठीक है, तो यानी कि 18 बार क्या हुआ, चाकू का प्रयोग हुआ, तो ये सब क्या हो गए, इसके टुकड़े टुकड़े हो गए, 343 टुकड़े इसके हो जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट, नेक्स्ट इसके बाद क्वेश्चन नंबर 72। क्वेश्चन नंबर 72 में क्या दे रखा है आप लोगों को, ये आपके नोट्स का क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 72। ठीक है, नोट्स में क्वेश्चन दे रखा है कि क्या दे रखा है, इस तरीके से एक डाइस है, इस तरीके से एक डाइस है और इसमें दे रखा है कि एक दूसरे तरीके से संख्या 1 से 6 तक लिखी है, डाइस में 1 से 6 तक ही होती है। यदि संख्या 1, जो संख्या 1 है इसके एडजेसेंट जो चीजें हैं 2 4 6, एक साइड तो इसके 2 है, एक साइड 4, एक साइड कितना है 6, जो एक के क्या मिलते जुलते हैं। इसका मतलब क्या होता है, एडजेसेंट साइड का मतलब क्या है, जो इसके साथ लगती साइड है। अब बच कौन गया, 3 और है पांच बच गया। तो देखो हो सकता है यहां पर तीन हो, हो सकता है यहां पर कौन हो, पांच हो, हो सकता है एक साइड ये बचे यहां पर तीन हो या फिर कौन हो, पांच हो। इसने बोला कि इनके बेस पर कौन सा कथन क्या होगा आप लोगों का सत्य होगा, ये आपसे पूछा गया। देखो एक तीन के आसन होगा, जरूरी नहीं कि एक के आसन कौन हो सकता है, पांच हो सकता है। तो पहला क्या गलत है। दो छह के विपरीत होगा, दो तो छह के विपरीत है ही नहीं, दो तो क्या छह के एडजेसेंट है, हो सकता है छह के विपरीत आ जाए लेकिन कंफर्मेशन आपके पास नहीं, तो दूसरा भी क्या आप लोगों का गलत है। फिर है तीन पांच का आसन होगा, बिल्कुल तीन और पांच तो क्या है, यहां पर पांच तो यहां तीन, यहां पांच तो यहां तीन, ठीक है, ये क्या इसके आसन है, तो ऑप्शन नंबर सी क्या आप लोगों का राइट आंसर है। तीन पांच के विपरीत ये तो हो ही नहीं सकता, तो लास्ट ऑप्शन क्या आपका गलत है, ठीक है, कर लोगे इस तरीके से। तो रीजनिंग में आप लोगों को कोई दिक्कत यहां तक नहीं होनी चाहिए भाई। और जो बच्चे फेसबुक पर देख रहे हैं सारे के सारे यूट्यूब पर आ जाओ भाई, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 83, सेलोजिज्म का क्वेश्चन है भाई। ये क्या दे रखा है कि कुछ ए बी है, देखो कुछ ए क्या हो गए, कुछ ए हो गए भाई बी, सम ए आर बी, कुछ ए बी है और कुछ बी क्या है, सी नहीं है, some B are not C, कुछ बी क्या नहीं है, सी नहीं है। अच्छा कुछ बी सी नहीं है, तो कुछ बी देखो ये वाले बी ऐसे जो बी क्या नहीं है, सी नहीं है, कि some B are not C, कुछ बी ऐसे है। अच्छा कुछ बी सी नहीं, मैंने सी बना दिया भाई, रुको एक बार, ठीक है, कि कुछ बी ऐसे जो क्या नहीं है, जो सी आपके नहीं है, ठीक है, तो ये वाले बी आपके सी नहीं हो गए। इसने बोला कि कोई बी सी नहीं है, देखो कुछ बी तो सी नहीं है, लेकिन ये कहीं से भी कंफर्म नहीं हो रहा कि नो बी इज सी, ठीक है, हमें तो सिर्फ इतना पता, देखो जब सम दे करके, जब सम नोट दे करके नो पूछे तो क्या होगा आपका, गलत होगा, कंफर्म नहीं है, ठीक है। इसलिए पहला क्या है, पहला आप लोगों का गलत है कि कोई बी सी नहीं, हमें तो बस ये पता है कि ये वाले बी सी नहीं है, बाकी जो बच गए उसके बारे में आपको कंफर्मेशन है नहीं है। फिर, फिर क्या रखा है कि कुछ ए सी है, हमें रिश्ता किसका दे रखा है, बी और सी का, ए और सी के बारे में कंफर्मेशन है, तो ये भी क्या गलत है, तो कोई भी निष्कर्ष के अनुसरण नहीं करता। और आप लोगों से ये पूछा गया है कि दो निष्कर्ष दिए गए हैं, वे निष्कर्ष चुनिए जो, जो तार के रूप से क्या हो, स्टिक बैठते हो और जो क्या करते हो, फॉलो करते हो, तो आंसर क्या आएगा, नन फॉलो, ठीक है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन किसका है, सीरीज का। देखो सीरीज में क्या है कि दो गुणा दो चार, चार चौके सोलह, सोलह अट्ठा एक सौ अट्ठाईस, यानी कि हर बार क्या है डबल, तो एक सौ अट्ठाईस गुणा में सोलह तो कितने होते हैं, दो हजार अड़तालीस होते हैं। तो राइट आंसर क्या आएगा आपका, ऑप्शन नंबर है डी आप लोगों का राइट हो जाएगा, ठीक है, कर लोगे। नेक्स्ट नेक्स्ट है भाई क्वेश्चन नंबर 88। क्वेश्चन नंबर 88 मैंने आपको कई बार बताया है, ठीक है। क्या बताया है कि जो शेफ है वो कहां काम करता है? किचन में। और आर्टिस्ट जो है वो काम कहां करता है? थिएटर में। ये बात हमारी क्लास में कई बार हुई है कि एक्टर काम करेगा स्टेज पर और आर्टिस्ट काम कहां पर करेगा? थिएटर में, ठीक है। तो ये गलती नहीं होना चाहिए था। नेक्स्ट देखो, तो ये थे भाई हमारे रीजनिंग क्वेश्चन। आगे जो है अब हिंदी और इंग्लिश जो है वो बचे हुए हैं, ठीक है। हाँ करवा दो। अब होगी भाई आपके जीएस का पार्ट। बेनीवाल सर अभी आपको जीएस का पार्ट करवाएंगे। और जो भी बच्चे फेसबुक पर लाइव है सभी बच्चे जल्दी से भाई यूट्यूब पर आ जाइए। यूट्यूब पर आपको आपके कमेंट भी देख सकते हैं हम लोग। और एक बार वीडियो को जल्दी शेयर कर दो भाई, ठीक है। चलिए ले
दूसरी साइड। गुड इवनिंग भाई, नमस्कार। ठीक है, हरियाणा जी के तो है नहीं, तो जैसे कि सुबह वाले पेपर में मैंने बताया था कि हरियाणा जी के मास्टर ऐसा काम कर दिया जो हर रोज सारे के सारे लाइव आए करते। मेरे वर्गे बड़ी मैराथन कराई है सारा ना, कि मैराथन क्लास और क्लास में क्या कहते कि बेटा वेरी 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 इंपॉर्टेंट है, पक्की बात है, वो पक्का पेपर में आओगा। HSSC नहीं रुको भी था, HSSC वाला HARYANA GK मास्टर कई दिन हो गए। ठीक है, आज सेट कर दिया सबने। कैसे हो? मैं बहुत बढ़िया हूँ जी, आप बताइए कैसे हो? बिल्कुल ठीक ठाक हाँ भाई, ठीक है, सब ठीक है, ठीक है। लेकिन हाँ, हरियाणा जीके का सुबह एक एक क्वेश्चन था, आपकी बार कहानी छोड़ो यार, एक भी नहीं देते। अगर तुम हमारा कुछ बिगाड़ सकते हो तो बिगाड़ के देखो। सुबह तो सब में शिफ्ट में एक एक पेपर में एक एक क्वेश्चन दिया हुआ था, अब इसमें मना ही कर दिया कि नहीं देंगे यार, छोड़ो। हरियाणा जीके वालों को बहुत दिन हो गए बकवास करते हुए ना, अब सबको लेवल में लाना पड़ेगा, तो हरियाणा जीके वालों को लेवल में लाया है। चलो जीएस के देखते हैं भाई, ठीक है, देखते रहियो रे बेटा, कभी निकल जा। हाँ जी, एक क्वेश्चन है कड़े सिरे नंबर तीन, निम्नलिखित में से कौन सा उत्पादक के तीन कारक है? Which of the following are three factor of production? तो क्या है कि लैंड, बातें नहीं रहे, लैंड, लेबर और कैपिटल, कौन से में है? बी, भूमि, श्रम और पूंजी। तो जिस बच्चे ने ये आंसर लगाया है उसका बिल्कुल ठीक है, ठीक है जी, हाँ जी बिल्कुल ठीक है। हरियाणा जी के गई गुरु जी, हाँ हरियाणा जी के गई भाई, जय बाबा की, ठीक है। हरियाणा जी के सिस्टम पाड़ दिया कणे खदरी साहब, भाई साहब ये HSSC है कि देश के पीछे एनिमल हस्बेंड्री दे दी, हिंदी इंग्लिश कौन दी, पीछे पेपर हम फिर हरियाणा जी के दे हिंदी इंग्लिश कौन दी, कल हिंदी इंग्लिश दे दी, हरियाणा जी के ने बिल्कुल फट्टा ही मार दिया, अभी एक पर्सन ही नहीं आना चाहिए, ठीक है। हाँ चलिए भाई नेक्स्ट। हम्म, देखियो रे कदे निकल जाए कोई क्वेश्चन नहीं मिले तो कौन सी कीबोर्ड की शैली केंद्रीय दोष मुक्त सीधी। हाँ जी, एक ये है धारा का क्वेश्चन आया हुआ है। हाँ जी, क्या हुआ है कि दोष मुक्ति या दोष सिद्धि किसके अंतर्गत आता है? तो ये आता है 248 के अंदर, आपराधिक दंड प्रक्रिया 248। राइट आंसर है जी बी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? बी। चलिए भाई, बिल्कुल लट काट दिया भाई साहब खदरी ने। हम्म, ये तो अभी आज शाम को है, देखो भारत बीसीआई, बीसीसीआई वर्ल्ड कप में, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में देखो भारत जाता है कि नहीं जाता सेमीफाइनल तक, उसमें दिया हुआ है। बड़ी चर्चा हुई थी जब टीम इंडिया ने अपनी वो ना बीसीसीआई ने अपनी टीम की अनाउंस की थी तो ट्वीट और वो लाइक कमाए थे, लेकिन एक आदमी का नाम किसी को पता हो तो महेंद्र सिंह धोनी, इसका नाम इसको क्या बनाया था, मेंटोर, ये लिखा हुआ, और इसकी बड़ी चर्चा हुई थी कि बस अब धोनी भाई सेती है, जय बाबा की, सारा सिस्टम एक तरफा कर दिया। ठीक है, तो बेटा आएगा बी आंसर है। क्वेश्चन क्या है कि बीसीसीआई ने, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने टीम के सलाहकार अक्टूबर नवंबर 2021 यूएई में और ओमान में, भाई अगले पेपर में नहीं पूछ सके कि ये हुई कहाँ है, ठीक है, तो याद रख लियो जो भी बच्चा कोई देखे तो कल वाले में कि कहाँ हुई है। तो भाई एम एस धोनी इसके क्या है, ये रवि शास्त्री इसके हेड कोच है भाई, सचिन तेंदुलकर गांगुली कुछ भी नहीं है मौके के, गांगुली तो वो है बीसीसीआई अध्यक्ष है फिलहाल, ठीक है, पूछ सकता है भाई। दिखवाऊं क्या, ये तो कोच है भाई, ये सलाहकार है, मेंटोर, आगे किसी पेपर में पूछ ले तो। और ये बीसीसीआई अध्यक्ष है, बीसीसीआई अध्यक्ष है सौरव गांगुली, ठीक है। हाँ, इकोनॉमी का क्वेश्चन पूछा हुआ है, ठीक है, वह मूल्य जिस पर संतुलन प्राप्त होता है या the price at which equilibrium is reached is called as equilibrium price, संतुलन मूल्य कहलाता है भाई। 16 का उत्तर आएगा जी ए। क्या उत्तर आएगा? A. A is the accurate answer, ठीक है। चलिए भाई, हाँ जी, रेलवे का क्वेश्चन पूछा हुआ है कि सर दक्षिण पश्चिम साउथ वेस्ट रेलवे का हेडक्वार्टर कहाँ है? हुबली, कर्नाटक में हुबली। राइट आंसर है जी हुबली, हुबली है कर्नाटक में, ठीक है। चलिए भाई, किसको, हाँ जी, ये पॉलिटी का क्वेश्चन है। किसके दौरान स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व के मुख्य सिद्धांत ये जो भारतीय संविधान में जोड़े गए, तो इसमें से फ्रांस से लिए गए हैं भाई। किससे? फ्रांसीसी क्रांति। तो बी इसका क्या होगा? एक्यूरेट आंसर होगा जी, ठीक है। चलिए भाई, देखियो भाई रे कोई आओ तो। हाँ, ये एक सीधा सीधा कथन पूछा हुआ है कि सर एक अच्छे यूरोपीय पुस्तकालय का एक सेल्फ भारत और अरब के पूरे देसी साहित्य के लायक था। एक मैकाले होता था, इसने आपकी क्या दी थी ये वर्ड, ये जो थीस दी थी, तो मैकाले इसका राइट आंसर होएगा भाई। ठीक है, चलिए भाई जीएस जीएस के क्वेश्चन सोल्व करवा दूंगा। संयुक्त राष्ट्र संघ भाई 24 अक्टूबर 1945। संयुक्त राष्ट्र संगठन कब लागू हुआ? क्या सर 24 अक्टूबर 1945 राइट आंसर है। हाँ जी, ज्योग्राफी का क्वेश्चन पूछा हुआ है 45, क्या पूछा हुआ है 45 कि अलकनंदा और भागीरथी ऐसे ऊपर से यहां से एक जगह है गंगोत्री और यहां एक जगह है जिसका नाम है सतोपंथ हिमानी, सतोपंथ ग्लेशियर यानी सतोपंथ हिमानी। इस गंगोत्री से एक नदी निकलती है जिसका नाम है जी भागीरथी, और सतोपंथ हिमानी से एक नदी निकलती है जी जिसका नाम है अलकनंदा। इस नदी का नाम क्या है? क्या सर अलकनंदा। और ये दोनों नदी जहां मिलती है इस जगह, ठीक है, इस जगह का नाम है जी देवप्रयाग। क्या नाम है? क्या सर देवप्रयाग। कहां से था रे? ठीक है, और इस देवप्रयाग से यहां नाम क्या हो जाता है? क्या सर गंगा नदी। और गंगा नदी कहां से मैदानी भाग में प्रवेश करती है? हरिद्वार से ये मैदान में चली जाती है, मैदानी भाग में, पहले पहाड़ियों पे बहती है। तो ये देवप्रयाग है जी। किसमें? Option A, A is the accurate answer. Ganga नदी में से क्वेश्चन आपका पूछा हुआ था। ठीक है, चलिए भाई, हम्म, हाँ, एक इसमें कि शरणार्थियों के लिए संयुक्त राष्ट्र उच्चायुक्त यूएनएचसीआर दूसरी बार नोबेल शांति पुरस्कार कब जीता? तो भाई इसका जो आंसर है ना वो तो है 1981, 1981, लेकिन इसमें HSSC अब क्या देगा पता नहीं, तो मेरे हिसाब से इसका आंसर होना चाहिए उपरोक्त में से कोई नहीं, डी आंसर होना चाहिए। ठीक है, डी आंसर होना चाहिए कि सर सेकंड टाइम 1981 में जीता था, तो ये होना चाहिए। बाकी देखो जी, ठीक है, हाँ जी, एक बात बताई था सवेरे में, क्या बताई, जब किमी बात समझ में ना आनी सारा लंबा लगा दिया उत्तर, ठीक है, कि केंद्र सरकार या राज्य सरकार द्वारा जारी किए जाने वाले व्यापार योग विलेख क्या होता है? गवर्नमेंट सिक्योरिटी जी से एक होता है भाई। अब ये सारा लंबा उत्तर है, ठीक है। HSSC के हिसाब से क्या है, ये राइट आंसर है, ठीक है। चलिए भाई, हाँ जी, इंडिया हिस्ट्री का क्वेश्चन है कि सर हड़प्पा स्थल लोथल और धोलावीरा कहाँ है? लोथल गुजरात में है भाई, एक बंदरगाह भी है नहीं लोथल, हाँ जी, राइट आंसर है जी गुजरात, ठीक है। संविधान सभा के लिए चुनाव कब हुए? इंडिया पॉलिटी का क्वेश्चन है भाई। क्या सर जुलाई 1946? ठीक है जी, जुलाई 1946 इज द एक्यूरेट आंसर, ठीक है। आगे के हो गए क्या क्वेश्चन? जीएस के पांच सात ही क्वेश्चन है बस। और हाँ जी, इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन है कि सर सामाजिक दृष्टिकोण से प्रभाषित किया गया है जो कि परिवेश में रहने वाली जनसंख्या के आर्थिक मानकों की तुलना में जीवन स्तर है, तो इसको रिलेटिव पॉवर्टी बोलते हैं भाई, सापेक्ष गरीबी। डी इसका क्या है जी? डी इसका राइट आंसर है। इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन है भाई, ठीक है। नेक्स्ट भाई, हो जा रहा है, ठीक है। हाँ जी, एक ये पुलिस विभाग से कुछ क्वेश्चन है कि सर राज्य चिन्ह यानी जो बेंच का राज्य चिन्ह और दो स्टार, दो स्टार कौन होता है? एसएसपी। तो SSP senior superintendent of police, D भाई, SSP is the accurate answer, senior superintendent of a police, जो डी आंसर दिया हुआ है, ठीक है। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ देखते हैं कौन सा है। हाँ जी, इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन है, निम्नलिखित में किस अर्थव्यवस्था को लाइसेज फेयर भी कहा जाता है? Which of the following economy also called laissez faire mixed capitalist capitalist? B पूंजीवादी अर्थव्यवस्था इज द एक्यूरेट आंसर भी। इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन है, ठीक है, बी इसका राइट आंसर है, ठीक है जी। चलिए भाई, दोहा किससे संबंधित है? लिखा हुआ इस साइड देखो क्या sir Doha declaration is called TRIPS agreement है भाई, यानी ट्रिप्स समझौता है, ट्रिप्स एग्रीमेंट इसका एक्यूरेट आंसर है, राइट आंसर है। नेक्स्ट, हम्म, Auguste Comte named the scientific study of social pattern as positivism. क्या कहलाता है बेटा? पॉजिटिविज्म। पॉजिटिविज्म को हिंदी में बोलते हैं सकारात्मकवाद। अगस्त काम्टे से पूछा हुआ क्वेश्चन है, राइट आंसर है, ठीक है। चलिए भाई, निम्नलिखित में से कौन सा भाई देख लियो भाई कौन सा है जीएस का। हाँ जी, कहते हैं कि सर प्राचीन भारतीय सामाजिक ग्रंथों के शास्त्रीय प्राचीन साहित्य की व्याख्या से संबंधित है, एंडोलॉजी बोलते हैं भाई इसको। यानी क्या कि sir study of ancient Indian society Indology कहलाता है, जहां तक मेरे को पता है। भारतीय विद्या इसका एक्यूरेट आंसर होगा जी। बी इसका क्या है कि सर राइट आंसर है, ठीक है। चलिए भाई देखियो रे और कोई। हाँ, यूएसए का फर्स्ट प्रेसिडेंट कौन है भाई? जॉर्ज वॉशिंगटन। और इसी के नाम पे कहते हैं क्या वॉशिंगटन डीसी बनाया था, यही बात है क्या? वो जो capital George Washington is the accurate answer, ठीक है। चलिए भाई, अब सत्तर का उत्तर बताओ क्या आना चाहिए। अनुमान लगा गया किसी ने को नहीं, लेकिन अनुमान क्या लगाओगे अम्मा, बस तो सही उत्तर ही पाओगा, ठीक है ना। क्या है अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस, थीम क्या थी? The theme of international youth day, तो क्या है कि transforming food system, youth innovation for human and, बस जो भी है बड़ोड़ा है, समझ गए, घना पढ़ने की जरूरत ही को नहीं। C is the accurate answer, ठीक है। चलिए भाई, हम्म, अस्सी नंबर क्वेश्चन है, आपराधिक व्यवहार की प्रकृति, सीमा, कारण, नियंत्रण के वैज्ञानिक अध्ययन को क्रिमिनोलॉजी बोलते हैं भाई। क्या बोलते हैं? Criminology. A is the accurate answer है। ए इसका क्या है? राइट आंसर है, ठीक है। चलिए भाई, ये अपन ने किया था क्या? ये नहीं किया शायद। विनिमय दर का, इकोनॉमिक्स का भी ध्यान नहीं देखना पड़ेगा इसको। हाँ, ज्योग्राफी का क्वेश्चन आ गया भाई, दे, चलो देख लूंगा मैं, कोई ना। कि भारतीय मानक समय क्या होता है? I S T, और I S T कितना है? कि सर साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर।
ईस्ट लॉन्गिट्यूड कहाँ है? क्या सर ये जीएमटी से, एक होती है GMT, Greenwich mean time 0 degree, कहाँ से? लंदन से। और हम कौन सी दिशा में हैं? India located in north and east hemisphere, उत्तर पूर्वी गोलार्ध में स्थित है, इसीलिए इससे आगे है कितना है? साढ़े बयासी डिग्री। कितना आगे है? साढ़े पांच घंटे। कैसे? सीधा सीधा एक डिग्री को जब क्या करता है सूर्य पार करता है तो चार मिनट लगते हैं भाई। कितने मिनट लगते हैं? चार मिनट। और जब भी आप लोग ज्योग्राफी किसी टीचर से कहीं से भी पढ़ोगे कि जब भी आप जीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड से देशांतर रेखा से पूर्व की तरफ जाते हैं समय प्लस होता है, समय बढ़ता है, और पश्चिम की तरफ जाते हैं तो समय घटता है। हम जीएमटी से यानी इस ग्रीनविच से कौन सी साइड है सर? हम पूर्व की साइड हैं, तो समय बढ़ेगा। कैसे बढ़ेगा? कि सर साढ़े बयासी डिग्री है, कितना है? साढ़े बयासी डिग्री। मैथ वाले सर बैठे हैं, अगर चार से गुणा करेंगे तो बाईस बयासी चौके तीन सौ अट्ठाईस, आधे की दो जोड़ दो तीन सौ तीस, क्या होगी? तीन सौ तीस मिनट। और तीन सौ तीस मिनट के घंटे बनाओगे तो क्या भाग करना पड़ेगा? साठ हूं, जीरो हूं, जीरो, छह पांच तीस, छह पांच तीस, साढ़े पांच घंटे आगे। जीएमटी से हम कौन सी साइड हैं? पूर्व की साइड, इसीलिए क्या होंगे हमें? जीएमटी से आगे होंगे। ऑप्शन देखिए कौन सा है, ग्रीनविच मैन टाइम यानी जीएमटी के साढ़े पांच घंटे आगे। पहला आंसर ठीक है भाई, एक्यूरेट आंसर है, ठीक है, ये आपका राइट आंसर है, ठीक है, कि हम जीएमटी से आगे हैं। उसका क्या था सर? सी, हम्म, एक यहाँ इकोनॉमिक्स का रह गया था ना क्वेश्चन, कौन सा था? इक्यासी बी, क्या लिखा हुआ है? विनिमय दर का निर्धारण मांग और आपूर्ति के बाजार बलों द्वारा किया जाता है। इसको क्या बोलते हैं? फ्लेक्सिबल, हाँ फ्लेक्सिबल एक्सचेंज रेट बोलते हैं। सी इसका एक्यूरेट आंसर है भाई, नम्य विनिमय दर, C is the accurate answer है, ठीक है। चलिए भाई, कोई और भी बचा हुआ क्या जी इसका? ग्रीनविच टाइम, हाँ जी, हम्म, ये किया था क्या? Ministry of, ministry of home ministry किया था बेटे, ये किया था,
सड़क और परिवहन ये
हाँ ठीक। छियासी, निम्नलिखित में से कौन से केंद्र सरकार के मंत्रालय ने अच्छे नेक दिल लोगों की योजना तो सड़क परिवहन और राजमार्ग, कहते हैं भाई मेरे हिसाब से जहां तक है ना, इसका पता है क्या है, मैंने अखबार में पढ़ा था कुछ दिन पहले कि एक्सीडेंट वगैरह कुछ होंगे ना तो उसके लिए अगर पहुंचाया जाएगा तो केंद्र सरकार उन्हें प्रोत्साहन राशि के रूप में देगी, कुछ ऐसा मैंने एक दिन अखबार में पढ़ा था। तो सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने क्या कहा था कि जो क्या नेक दिली कि भाई किसी अच्छे नेक दिल लोगों के लिए भाई कोई एक्सीडेंट हो रहा है उसको पांच मिनट से अंदर अंदर अगर पहले हॉस्पिटल में पहुंचाता है तो कुछ ऐसे उनको पांच हजार पता नहीं कुछ इनाम का ऐसा प्रावधान था, मैंने ज्यादा डीपली नहीं पढ़ा, फिर अखबार में आया हुआ था एक दिन ये, ठीक है।
और कोई है क्या? हाँ जी, परिसीमन आयोग वाला रहता है। इंडियन पॉलिटी का है कि परिसीमन आयोग की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा किस उद्देश्य से? सीधा सीधा बात है, परिसीमन का आयोग होता है राज्य केंद्र शासित प्रदेश सबकी सीमाओं का निर्धारण करना। तो क्या है, पूरे देश में निर्वाचन क्षेत्र, और इसी हिसाब से अगर किसी ने थोड़ा बहुत पढ़ा है तो कि जी आगे हरियाणा विधानसभा की 90 सीट से 126 हो जाएगी, वो चीजें आपने पढ़ी होगी कि सर आगे 2026 में बढ़ेगी। वो किसका काम होता है? परिसीमन का काम होता है। राइट आंसर ए है। ये थे जी आपके जीएस के क्वेश्चन। अब किसका पोर्शन करेंगे सर? तो फिर आ जाओ, आ जाओ फिर। ये, ये जीएस का पोर्शन था भाई, ठीक है, सबसे <laughs> ठीक है भाई, रस कर दिया जी खदरी ने। हाँ भाई बिल्कुल कर दिया जी, क्या कर सकते हैं भाई अजय रेडू। चलो ये जीएस का था, अब मनोज सर करवाएंगे आगे का पोर्शन। Thank you भाई।
हाँ भाई बच्चों, अ, अपना जो पोर्शन बच गया था वो बच गया था हिंदी, इंग्लिश और कंप्यूटर, तीन चीजें और पढ़ेंगे। अ, साइंस वाले सर जो हैं वो अपने मार्केट में चले गए दिवाली का टाइम देखते हुए, तो साइंस जो है इस पेपर की कल वाले बैच में करवाएंगे, ठीक है। चलो भाई देखते हैं, अपना पहले हिंदी इंग्लिश स्टार्ट करते हैं इस पेपर की। चलो भाई, हाँ क्या कहता है, fill the blanks in with appropriate modals from the alternating given below, यानी कि you dash have a holiday tomorrow. You need भी नहीं आ सकता, शेल भी नहीं आ सकता, डेयर भी नहीं आ सकता, तो नन ऑफ these जो है वो हमारा इसका क्या होगा भाई, एक्यूरेट आंसर जो है वो हमारा होगा भाई, ठीक है। नेक्स्ट जो फिलर है वर्ब की फॉर्म बननी है, he is trying to justice his claims, he is trying to justify, क्या आ जाएगा भाई, he is trying to justify जो है वो हमारे क्वेश्चन का आंसर जो है वो इसका रहेगा। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the accused together with his associates dash arrested. भाई देखो जब भी विद आ जाए या टुगेदर विद आ जाए तो हमेशा जो आपकी हेल्पिंग वर्ब आती है तो वो हमेशा मेन सब्जेक्ट जो है या पहले वाले सब्जेक्ट के अकॉर्डेंस जो है वो हमारी आती है। ये रूल होता है इंग्लिश का। तो भाई जैसे कई बच्चे क्या सोचेंगे, the accused देख के, टुगेदर विद देख के, वो ना his associates देख के ना आर या वर लगा के आएंगे। देखो इस बच्चे ने भी ये सोचा आर या वर, हम इसका आंसर जो है ना वो क्या आएगा भाई, वो आएगा। ये कुछ वर्ड्स होते हैं जैसे विद हो गया, टुगेदर विद हो गया, अलोंग विद हो गया, तो इसके अंदर जो भी बाद में जो आपकी वर्ब आती है यहाँ पर या हेल्पिंग वर्ब आती है, वो जो अपना पहले वाला सब्जेक्ट है ना विद टुगेदर विद से जस्ट पहले वाला जो सब्जेक्ट है उसके अकॉर्डेंस आएगी, ना कि बाद वाले के अकॉर्डेंस जो है आप लोगों की आएगी। तो इसका आंसर जो रहेगा वो हमारा क्या रहेगा भाई, वो जो है वो इसका आंसर हमारा रहेगा। चलो अगला देखते हैं, नाइन्टी फोर्थ, हाँ 94 में कहता है in the following question there is a statement following by the three starters, यानी कि एक स्टेटमेंट दी हुई है उसके बाद जो है वो थ्री जो है वो स्टार्टर्स दिए हुए हैं which are denoted by A B and C, जिसको ए बी सी से डिनोट कर सकते हैं। Each starter is a group of first few words of a sentence which on proper completion is supposed to convey the same meaning of the original statement. Find out which starter can be form grammatically correct sentence to convey the same meaning as the original statement. यानी ये कहना चाहता है कि एक सेंटेंस दिया हुआ है और सेंटेंस के बाद में जिसका बाद वाला मीनिंग कन्वे करने के लिए तीन ऑप्शन दिए हुए हैं, कौन से तीन ऑप्शन में से बेस्ट फिटमेंट देगा, यानी कौन सा जो है ग्रामेटिकली उसको बिल्कुल क्या करेगा, करेक्ट करेगा भाई। तो देखो नो सुनर है भाई, नो सुनर के साथ क्या आता है, देन, ठीक है, नो सुनर के साथ में क्या आता है, देन। तो मतलब no sooner did the band start to play then the lights went off, ये एक बार के लिए तो सही है, लेकिन आपको बताना है कि जो कुछ वर्ड्स का ग्रुप दे रखा है कौन सा इसमें अगर चेंज कर दिया जाए तो ग्रामेटिकली जो चीजें हैं वो सारी की सारी क्या रहेंगी, ठीक रहेंगी। तो भाई इसके अंदर जो है the lights went off as soon as the band, मतलब नो सुनर की जगह एज सून एज, तो फिर ये देन आपका खराब हो जाएगा, तो ये तो हो नहीं सकता। उसके बाद द लाइट्स वेंट ऑफ, हाँ देन कई बार हम क्या कर देते हैं, हटा देते हैं, उससे कोई ग्रामेटिकली उस चीज के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता, मतलब ये पॉसिबल है। The band started to play, नहीं स्टार्टेड भी नहीं आ सकता, क्यों नहीं आ सकता, डिड है, डिड के बाद जो है हमेशा क्या आती है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, तो ये इसलिए ये भी आप लोगों का नहीं हो सकता। तो ओनली बी के आने से ना इसके अंदर जो इसकी बेसिक फॉर्मेट है उसके अंदर कोई भी चीज का चेंज जो है वो हमारा नहीं आएगा। तो भाई ओनली बी, इसका ए ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल एक्यूरेट है, बिल्कुल सही आंसर जो है वो हमारा होगा भाई, ठीक है। चलिए लास्ट क्वेश्चन देखते हैं इंग्लिश का, क्वेश्चन नंबर 95। 95 में कहता है dull and long speeches tax the patience of the audience, ठीक है, क्या कहता है, test the patience of audience, ठीक है, यानी कि जैसे कोई भी कभी कभार जैसे किसी का लेक्चर सुन रहे हो उसमें ना कोई ऐसा वक्ता आ जाए, ठीक है, जो बिल्कुल डल हो बोलने में, ठीक है, और लॉन्ग लॉन्ग लंबे लंबे उसके स्पीचेस जो हैं तो बहुत ज्यादा क्या हो जाते हैं, बोर हो जाते हैं जो सुनने वाले उसके जो हैं, तो उसके अंदर आ जाएगा tax the patience of the audience, मतलब जो ऑडियंस बैठे हैं, जो सामने बैठे हैं वो लोग जो हैं उनकी पेशेंस का परिचय, तो टू टेस्ट वन पेशेंस, भाई एक का जो पेशेंस है उसका क्या लेना, परिचय लेना, टेस्ट करना, भाई उसके अंदर कितना पेशेंस है, तो इसका ये आप लोगों का आ जाएगा test the patience of the audience का मतलब हो जाएगा टू टेस्ट वंस पेशेंस। ठीक है भाई, हिंदी का जिक्र करते हैं 96 भाई, ठीक है, 96 कहता है हवा लगना। हवा लगना का मतलब होता है किसी भी चीज का असर आना। क्या है, किसी भी चीज का असर आना को क्या कहते हैं, हवा लगती है। ठीक है, जैसे नया नया बच्चा जो है वो शहर में आता है, ठीक है, नया नया बच्चा शहर में आता है तो क्या कहते हैं इसको शहर की क्या लग गई, हवा लग गई। तो हवा लगने का मतलब समझ गए कि उसको शहर का क्या आ गया, असर आ गया। वो अपने बालों को जेल वेल लगाना स्टार्ट कर देता है, अपने शर्ट के बटन और कॉलर को ऐसे खड़ा रखता है, या फिर बटन खुले छोड़ के नीचे टी शर्ट डाल के चलता है और हाथों को ऐसे करके चलता है, तो उसको हवा लग जाती है इसका मतलब। ठीक है, और बार बार वो स्टाइल मारता है फोन से, कभी ऐसे कभी वैसे कभी वैसे, तो इसको क्या बोलते हैं, हवा लगना। तो भाई हवा लगने का मतलब होता है किसी भी चीज का क्या आना बच्चों, असर आना। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं भाई, डैश संधि, डैश संधि जो है वहां होती है जहां पर ए या ए किसी भी भिन्न स्वर से मेल होने पर क्रमशः ए या आय बन जाते हैं। तो ए या आय बनते हैं हमेशा अयादि संधि में बच्चों, किसमें बनते हैं, अयादि संधि में। तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, अयादि संधि जो है वो हम लोग इसको बोलेंगे। जब भी ए या ए किसी भिन्न स्वर से मेल होने पर क्या है, ए या आय बन जाता है, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, अयादि संधि हम लोग बोलेंगे भाई। ठीक है, आगे है गोदान। गोदान जो है वो संबंध तत्पुरुष समास का क्या है भाई, उदाहरण है। किस तत्पुरुष समास का, संबंध तत्पुरुष समास का जो है वो क्या है, ये उदाहरण है। अरे कहां गया, दो क्वेश्चन और रह गए। क्वेश्चन नंबर 99 क्या कहता है, के साथ, के पास, के अंदर, के ऊपर आदि शब्द, ठीक है, संबंध के अवयव के अंतर्गत आते हैं भाई, संबंध बोधक होते हैं, इनको क्या बोलते हैं हम लोग, संबंध बोधक। और लास्ट है, ध्वनि का उच्चारण है के समान होता है तो इसे स्वर से परे दो बिंदुओं के रूप में जो है वो लगाया जाता है। ठीक है, तो भाई जब भी दो बिंदु लगा देते हैं ना ये, तो वो क्या हो जाता है बताओ भाई, विसर्ग। तो क्या बोलेंगे हम उसको, विसर्ग बोलेंगे भाई। क्या बोलेंगे, विसर्ग। और यहाँ HSSC ने एक बात और प्रूव कर दी कि जब कुछ भी ना आ रहा हो तो सी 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 लगाया हो, तो अब देखो हिंदी के अंदर जो पांच में से चारों के जो सी आंसर जो है वो बिल्कुल क्या थे, करेक्ट थे भाई। ठीक है, सीरीज के अंदर सिर्फ एक क्वेश्चन का ए था, ठीक है, बाकी सबके क्या थे, सी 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 जो है ये हमारे थे भाई। ठीक है, चलो भाई आप करते हैं कंप्यूटर। स्टार्टिंग से देख के लाना पड़ेगा भाई कंप्यूटर के क्वेश्चन कौन से कौन से। वैसे मैंने नंबर लिख रखा है, नौवां, तिरतालीसवां, छियालीसवां, उनचासवां, बावनवां, तिरसठवां, सड़सठवां, इतने ही क्वेश्चन हैं। तो पहले नाइन्थ पे चलते हैं बच्चों। कंप्यूटर ठीक है, आउट ऑफ सिलेबस नहीं आ रहा।
क्या कहता है, निम्नलिखित में से कौन सी एक कीबोर्ड शैली नहीं है। इस बच्चे ने सोचा कि क्वेश्चन रीजनिंग का है, उसने इसके ऊपर ये लगाने की कोशिश की है 17, 23, 5, 18, 20 और 25। ठीक है, बेचारे को समझ में नहीं आया कि मतलब ये कंप्यूटर का क्वेश्चन है, रीजनिंग का क्वेश्चन है, ये कंप्यूटर का क्वेश्चन है भाई। देखो क्वाट्रिक, ए जेड और डी और एक ये सीरीज होती है, लेकिन Q D Z E R T ये कोई भी एक कीबोर्ड का फॉर्मेट जो है वो बच्चों कभी भी नहीं होता है। ठीक है, तो इसका आंसर जो है वो क्या आ जाएगा भाई, डी आ जाएगा। ये कोई भी सीरीज नहीं होती भाई। ठीक है, आंसर <laughs> हाँ आंसर ठीक हो गया इसका। कैसे हो गया, HSSC में ऐसे ही बच्चे लगते हैं भाई। ठीक है, आंसर ठीक होने पे लगते हैं, ये नहीं पता उसने लॉजिक क्या लगाया भाई। ठीक है, उसके बाद है भाई अपना फोर्टी थर्ड और फोर्टी सिक्स, उसके बीच में कंप्यूटर का कोई क्वेश्चन नहीं है। Forty third, forty third, forty third, हाँ भाई देखो डैश एक उच्च गति की मेमोरी है, मतलब हाई स्पीड की मेमोरी है जो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट सीपीयू में अवेलेबल होती है और रैंडम एक्सेस मेमोरी के भंडारित आंकड़ों और उद्देश्यों तक पहुंचने को गति देती है। तो भाई ये वाली मेमोरी जो है वो सबसे तेज मेमोरी होती है, इसको हम लोग क्या कहते हैं भाई, कैशे मेमोरी। क्या होगा भाई, कैशे मेमोरी। क्या करती है ये, जैसे ये हमारी क्या हो गई, रैम हो गई, और ये हमारा क्या हो गया, सीपीयू हो गया, और अपने कोई भी चीज रैम में है और हमारे सीपीयू तक पहुंचानी है, तो इन दोनों के बीच में जो काम करती है बहुत ज्यादा हाई स्पीड मेमोरी जो होती है प्राइमरी मेमोरी के अंदर आती है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, कैशे मेमोरी जो है बच्चों हम लोग कहते हैं। तो क्या होगा भाई, कैशे मेमोरी जो है इसका क्या रहेगा आंसर। और सबसे फास्टेस्ट मेमोरी अगर का जिक्र करें तो वो भी कैशे ही जो है वो हमारी होती है। तो मेमोरी से ये क्वेश्चन जो है वो आपका आ जाता है। उसके बाद भाई फोर्टी सिक्स, फोर्टी सिक्स है, ट्रेडमार्क के अनधिकृत उपयोग को डैश के रूप में जाना जाता है। Unauthorised use of trademark is known as. देखो सबसे पहले तो आपको ट्रेडमार्क के बारे में मालूम होना चाहिए कि व्हाट इज ट्रेडमार्क, ट्रेडमार्क क्या होता है। जैसे मान लिया आप कोई भी बिजनेस कर रहे हैं, आप कोई भी काम कर रहे हैं, तो आप किसी न किसी नाम से काम करते हैं। जैसे हमारी एकेडमी है तो हमारी एकेडमी का नाम क्या है, career booster है। ठीक है, मार्केट में और भी बहुत सारी एकेडमी है जो अलग-अलग नामों से काम करती हैं। तो हम अपने जो नाम है उसको क्या करवा सकते हैं, ट्रेडमार्क करवा सकते हैं, जैसे हमने करवा रखा है। अब ट्रेडमार्क से क्या बेनिफिट होता है कि आपके नाम से मार्केट में कोई दूसरा जो है वो सेम नाम से काम नहीं कर सकता। भाई देखो इसका कोई सेट ऑफ रूल्स तो बनेगा ना। अब ऐसे है जैसे कि हमारा career booster है, तो ऐसे तो कल को ना बराबर में कोई बिल्डिंग लेके वो भी career booster का बैनर लगा के बैठ जाएगा, तो हम उसको रोक तो नहीं सकते ना। उसको रोकने के लिए कुछ ना कुछ अधिकार तो कुछ ना कुछ सेट ऑफ रूल्स तो चाहिए ना। वो सेट ऑफ रूल्स कौन देता है, ट्रेडमार्क देता है। भारत सरकार जो है वो जारी करती है ट्रेडमार्क। ठीक है, वो ऐसे जारी करेगी, उसके राइट्स जो हैं वो गिवन पर्सन, जो पर्सन उसको चला रहे हैं उनको प्रूफ देना होता है कि हम ऐसे ऐसे इस नाम से ये बिजनेस हम चला रहे हैं, ये हमारा जीएसटी नंबर है या फिर हमारी रेंट की डिटेल्स हैं, जो सारे की सारे अकाउंट की डिटेल्स उनको देनी होती है। तो मतलब समझ गए, आपका नाम फिर कोई भी क्या नहीं कर सकता, कॉपी नहीं कर सकता। ठीक है, तो वो क्या होता है, ट्रेडमार्क। अब ट्रेडमार्क कोई कॉपी करे तो उसको साइबर हैकिंग बोलेंगे? बिल्कुल नहीं बोल सकते।
साइबर स्क्वेटिंग भी नहीं कह सकते, साइबर स्पेसिंग भी नहीं कह सकते, नन ऑफ दीज आएगा भाई इसका। क्या आएगा? None of these. चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 49 एंड 52। 49 में है एएलयू का मतलब क्या होता है बताओ भाई। देखो कंप्यूटर में काम करने के लिए दो ही चीजें होती है, एक तो होता है सीयू कंट्रोल यूनिट और एक होता है एएलयू। एएलयू का काम जो होता है गणनाओं करने का, कैलकुलेशन करने का जो काम है वो सारा का सारा कौन करता है भाई? एएलयू करता है। तो एएलयू की फुल फॉर्म क्या होती है? अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट, ठीक है भाई, अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट। और देखना एक जैसे जैसे से लगेंगे आपको, बिल्कुल ध्यान से पढ़ के लगाना है, थोड़ा सा इंग्लिश की तरफ देखना ना। एल्जेब्रिक लॉजिक यूनिट नहीं हो सकता, एल्जेब्रिक लोगरिथमेटिक यूनिट ये भी नहीं हो सकता, अर्थमेटिक लोगरिथमेटिक यूनिट ये भी नहीं हो सकता, अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट, लॉजिक भी हो सकता है, लॉजिकल यूनिट भी हो सकता है, दोनों ही सही है। तो एएलयू की फुल फॉर्म जो है हमारी ये होती है। उसके बाद रह गया अभी बावनवा, बावनवा क्वेश्चन देखते हैं, कंप्यूटर के पूरे आए हुए क्वेश्चन एज इट इज। हाँ भाई क्या है, नई ईमेल बनाने के लिए आपको किसी को भी क्या करना हो, मेल करना हो, तो अभी भी आप अगर आपके हाथ में फोन है आप जीमेल खोल के देखिए, ठीक है, क्या खोल के देखें भाई, अगर आप जीमेल खोल के देखेंगे और आप किसी को मेल भेजना चाहते हैं तो साइड में एक आइकन होगा जहां लिखा होगा कंपोज। क्या लिखा होगा? कंपोज। तो भाई लिखा हुआ है क्या, देखो ये लिखा हुआ कंपोज मेल। क्या है? Compose mail. तो नई ईमेल किसी को भी अगर लिखना चाहते हो, किसी को भेजना चाहते हो, तो हमें मेल को क्या करना पड़ेगा? कंपोज करना पड़ेगा। आजकल मैसेज के अंदर भी धीरे धीरे एडवांस में ये सिस्टम जो है वो आने लगा है। अच्छा, फॉरवर्ड मेल, फॉरवर्ड कब करते हैं बताओ भी हम? किसी को भी दूसरे व्यक्ति, कोई चीज हमारे पास आई, जैसे व्हाट्सएप पे फॉरवर्ड नहीं करते, किसी की आई हुई मेल को किसी दूसरे व्यक्ति के पास भेजना, उसको कहते हैं फॉरवर्डिंग। अच्छा, अटैच मेल का मतलब क्या होता है? कोई भी चीज जो है वो क्या करना भाई, आपकी अटैचमेंट करना या फाइल्स अटैच करना, फोटो हो गया, इमेज हो गई, पीडीएफ हो गई। अच्छा, रिप्लाई का मतलब होता है किसी का भी वापस रिवर्ट देना, ठीक है, क्या देना? वापस रिवर्ट देना। लेकिन किसी को नई मेल भेजना चाहते हैं तो कंपोज मेल आएगा। ये ऑप्शन ए जो है वो हमारे क्वेश्चन का आंसर जो है वो बच्चों रहेगा भाई। अगला है बावनवें के बाद तिरसठ और सड़सठ भाई। देखो दस्तावेजों को इंटरनेट पर जोड़ने के लिए हम किसका यूज करते हैं भाई? हाइपरलिंक का। किसका यूज करते हैं हम लोग? हाइपरलिंक का। ये तीन चीजें होती हैं, एक तो एचटीटीपी होता है, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, जो इंटरनेट पे हम जो पेजेस जो खुलते हैं उनके लिए जो यूज करते हैं। फिर होता है एचटीएमएल। एचटीएमएल क्या होता है? हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, जिस लैंग्वेज में पेजेस खुलते हैं और उन पेजेस के ऊपर क्या है, कुछ चीजें अटैच होती है और वहां से हम क्या करते हैं, एक लिंक को क्लिक करते ही दूसरा लिंक, दूसरा चीज जो है वो क्या, दूसरा डॉक्यूमेंट जो है वो क्या हो जाता है, ओपन हो जाता है। तो उस अटैच फाइल को हम कैसे करते हैं, हाइपरलिंक जो है उसको हम लोग बोलेंगे। और इसका एक और क्वेश्चन बनता है, अगर हाइपरलिंक पे अगर माउस का कर्सर ले जाते हैं तो वो हाथ का निशान जो है वो क्या कर लेता है, बना लेता है। तीन या चार इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है इस हाइपरलिंक के यहां से जो है वो आपके बनते हैं भाई, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन का जिक्र करते हैं। एक लास्ट क्वेश्चन रह गया भाई हमारा सिक्सटी सेवंथ भाई। क्या है सिक्सटी सेवंथ?
सिक्सटी सेवन में कहता है which of the following is not a type of RAM. भाई जो निम्नलिखित में से कौन सी जो है वो रैम की टाइप जो है वो नहीं होती भाई, ठीक है। तो क्या है, डायनेमिक रैंडम एक्सेस मेमोरी। देखो डी रैम पढ़ाया गया है इसके बारे में, डी रैम होती है और एस रैम भी होती है, ठीक है, और ये एस डी रैम भी होती है, लेकिन पैरामीटर रैंडम एक्सेस मेमोरी कोई भी नहीं होती, ऐसा कोई वर्ड ही नहीं होता। देखो डी रैम का मतलब होता है dynamic random access memory, S RAM का मतलब होता है static random access memory, S D RAM का होता है synchronous dynamic random access memory, ये होते हैं, ठीक है भाई। जैसे आपकी रोम होती है ना, रोम के भी ऐसे ही होते हैं, डायनेमिक होगी, स्टैटिक हो गई, या फिर इरेजेबल प्रोग्रामेबल ई पी रोम, ठीक है, जो होती हैं। तो D RAM, S RAM, S D RAM ये होता है, लेकिन पैरामीटर रैंडम एक्सेस मेमोरी ये कुछ भी ऐसा वर्ड नहीं होता। तो रैम का एक प्रकार नहीं है, ये एक रैम का प्रकार जो है वो आप लोगों का नहीं है भाई, ठीक है। तो आज के पेपर में इतना ही पढ़ते हैं बच्चों, साइंस के क्वेश्चंस कुछ रहे हैं वो हमारे, ठीक है। अच्छा करवा दोगे क्या? लो भाई, एक अपने बैच में से कोई स्टूडेंट है वो बैठे पेपर सोल्व कर रहे थे अभी, तो साइंस का सोल्यूशन उन्होंने देखा होगा तो वो बता देंगे जो जो साइंस के क्वेश्चंस जो जो होंगे, ठीक है भाई। चलिए लो आ जाओ।
Thank you sir and good evening everybody. जो जो बच्चे एक बार देख रहे हैं वो एक बार कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर दे और वीडियो को शेयर कर दीजिए। तो साइंस के क्वेश्चन हम करते हैं अभी।
हाँ, अभी नीचे आ जाए जो जो क्वेश्चन होंगे।
सबसे पहले 42 नंबर क्वेश्चन है सर, एक सेकंड। 42 नंबर क्वेश्चन है, dash is an example of covalent network solid या कोवेलेंट बॉन्ड भी बोल सकते हैं हम इसको। तो इनमें से एमजीओ है, इसके अंदर होता है आइकॉनिक बॉन्ड, और ZNS के अंदर भी आइकॉनिक बॉन्ड होता है, CaF2 के अंदर भी आइकॉनिक बॉन्ड होता है, लेकिन सिलिकॉन कार्बाइड यानी SiC इसके अंदर होता है कोवेलेंट बॉन्ड। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 42 का सी, सिलिकॉन कार्बाइड। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है 48, यीस्ट कॉमनली रिप्रोड्यूस्ड बाय, जो यीस्ट, यीस्ट होती है ये रिप्रोडक्शन कैसे करती है, इनके जो प्रोसेस होती है रिप्रोडक्शन की वो क्या प्रोसेस होती है, वो होती है बडिंग प्रोसेस। बडिंग प्रोसेस के द्वारा यीस्ट होती है जो रिप्रोडक्शन करती है।
हाँ 51। Fertilization in reptiles is, reptile, reptiles के अंदर जो फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस होती है वो क्या होती है, वो इंटरनल फर्टिलाइजेशन होती है, और जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के थ्रू करते हैं इंटरनल फर्टिलाइजेशन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी, इंटरनल फर्टिलाइजेशन होती है रेप्टाइल्स के अंदर। अब 57 नंबर क्वेश्चन है, two wires A and B have the same length and area of cross section, but Young's modulus of A is 2 times, यानी जो वाई ए का जो यंग्स मॉडुलस है वो 2 टाइम्स देन बी का, तो then the ratio of force constant, force constant का रेशियो क्या होता है, Y A divide by Y B, तो 2 by 1 is equal to 2 answer हो जाएगा इसका करेक्ट। तो इसका सी ऑप्शन है जो करेक्ट आंसर हो जाएगा 2। नेक्स्ट 62 नंबर क्वेश्चन है, which ovary is said to be inferior. Inferior जो ओवरी का एग्जांपल होता है वो होता है जी एपिजीनी। एपिजीनी जो सी ऑप्शन है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा इंफीरियर ओवरी का। अब 68 नंबर क्वेश्चन है, which metal has lowest melting point, यानी कि लोवेस्ट मेल्टिंग पॉइंट कौन सी मेटल का होगा, तो जो सबसे लोवेस्ट होता है वो होता है जी मरकरी का। मरकरी का जो सबसे लोवेस्ट होता है, लेकिन इसके अंदर मरकरी ऑप्शन नहीं दिया हुआ, तो इसका जो गैलियम होती है इसका मरकरी के बाद चौथे नंबर पे इसका होता है जो लोवेस्ट मेल्टिंग पॉइंट होता है। यानी कि अगर अगले पेपर के अंदर क्वेश्चन पूछ लिए विच ऑफ द, ये सेम क्वेश्चन पूछ लिए और यहाँ गैलियम ऑप्शन ना दे मरकरी दे दे, तो इसका मतलब ये नहीं भी इस क्लास में ये करवाया था, तो इसका मरकरी राइट ऑप्शन हो जाएगा अगर सबसे कम होता है, सबसे कम पूछे तो। लेकिन इसके अंदर मरकरी नहीं दिया हुआ तो इसके अंदर गैलियम हो जाएगा इसका। 70 का। Which of the following is not a symptom of altitude sickness? Altitude sickness का जो सिम्टम है इनमें से कौन सा नहीं है? नहीं है तो इसका डायरिया ऑप्शन हो जाएगा। डायरिया जो एल्टीट्यूड सिकनेस का वो सिम्टम नहीं है।
अब इसके अंदर 78 नंबर क्वेश्चन है, पॉलीमॉर्फिज्म अराइजेस ड्यू टू। जो पॉलीमॉर्फिज्म है जो किसकी, किसके कारण अराइज होता है, वो होता है जी म्यूटेशंस के कारण अराइज, उत्परिवर्तन के कारण अराइज होता है polymorphism. 79 number question, Which of the following is the principal form of carbohydrate which can translocate throughout the plant by phloem? जो which of the following is the principal form, carbohydrate की जो प्रिंसिपल फॉर्म होती है जो मोस्ट ऑफ प्लांट्स के अंदर होती है वो होती है जी सुक्रोज। सुक्रोज है जो कार्बाइड, कार्बोहाइड्रेट की जो प्रिंसिपल फॉर्म है और मोस्टली प्लांट्स के अंदर यही होती है। एक, एक क्वेश्चन हो रहा था 82, ये रहा। Animals processing column are called, इसका ए ऑप्शन हो जाएगा, इससे मिलता जुलता नाम ही है सेम, तो इसका ए ऑप्शन है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो साइंस के इसके अंदर इतने ही क्वेश्चन थे जो हमने सारे आंसर कर लिए हैं, बाकी मनोज सर बताएंगे आपको।
चलो भाई, अपना मॉर्निंग का जो एग्जाम है वो भी कंप्लीट सॉल्व हो गया था, ठीक है, और इवनिंग का भी कंप्लीट हो गया है। तो कल जिन बच्चों के एग्जाम है और परसों जिनके एग्जाम है उनको भी ऑल द बेस्ट, ठीक है। आप घबराएं नहीं, बिल्कुल नेगेटिव एनर्जी के साथ मत जाओ। देखो अगर मुश्किल आया है, HARYANA GK के क्वेश्चंस नहीं आए तो सभी के लिए बराबर है। ऐसा नहीं है कि कुछ बच्चों कल वालों के HARYANA GK आ जाएगी और आपके नहीं। आपको घबराने की जरूरत नहीं है, पेशेंस रखें। मुश्किल पेपर आया है, जो पढ़ने वाले बच्चे हैं जिन्होंने मेहनत की है उनको अभी भी कुछ ना कुछ किस हद तक फायदा होगा। ओरिजिनल बात ये होती है कि पेपर जब मुश्किल आता है तो हमेशा पढ़ने वाले बच्चों को, मेहनत करने वाले बच्चों को फायदा ही होता है इसके अंदर। और पैटर्न बेस है, आप, आप ये नहीं कह सकते कि प्लस वन प्लस टू का कुछ ऊट पटांग चीजें जो है पूछी गई हैं। भाई देखो, HSSC ने सिलेबस क्या रखा है कि साइंस आएगी, साइंस आ रखा है, कंप्यूटर बिल्कुल सिलेबस में से आया, कोई लैंग्वेज एटसेट्रा कोई फालतू क्वेश्चन नहीं आया, मैथ्स बिल्कुल सिलेबस में से आया, रीजनिंग बिल्कुल सिलेबस में से आई है। हाँ थोड़ा सा मुश्किल जरूर है, लेकिन भाई इतने बच्चों में से अगर निकलते हुए बच्चों को निकालना है तो लेवल देना जरूरी है, क्योंकि आसान में तो सभी बच्चे जो बराबर हो जाएंगे, पता ही नहीं चलेगा कौन क्रीम है कौन बच्चा क्रीम नहीं है। तो ये सबके लिए फायदे की चीज है जो पेपर आ रहा है, ठीक है। हाँ HARYANA GK और अगर ऐड कर देते तो ये पेपर बहुत ज्यादा एक अल्टीमेट लेवल का जो है ये तैयार हो जाता। चलिए फिर भी सभी को ऑल द बेस्ट। जिन बच्चों का कल एग्जाम है, कल दोबारा मिलते हैं बच्चों 12 बजे मॉर्निंग शिफ्ट के पेपर के साथ और शाम को 4:30 बजे इवनिंग के पेपर के साथ, ठीक है भाई। तो आज की क्लास देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सभी बच्चे जो शेयर कर दीजिए भाई। नहीं कमांडो का ऐसा नहीं होगा, कमांडो के लिए जो है लेवल इससे बहुत ज्यादा क्या रहेगा आपका, आसान लेवल जो है वो हमारा रहेगा भाई। चलिए गुड नाइट, शुभ रात्रि सभी को भाई, टेक केयर, बाय बाय।